Hello friends, I am Dharmendra and you are watching channel UREXAM GOLI. In this video friends, हम डिस्कस करने वाले हैं BPSC prelims 2020 cut off, expected cut off. But dear friends, इससे पहले कि हम आगे बढ़े, यदि आप चैनल पर नए हैं तो उसको आप सब्सक्राइब कर लें और आपको दिख रहा होगा वीडियो के बाजू में क्या बेल आइकन, उसको भी दबा दें, प्रेस कर दें ताकि आने वाली हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन मिले आपको सबसे पहले। और हाँ जी फ्रेंड्स, वीडियो आती है पसंद तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए फ्रेंड्स, ज़्यादा टाइम ना लेते हुए हम बढ़ते हैं वीडियो में आगे और करते हैं आपके कट ऑफ को discuss. So you can see friends, हम आ गए नेक्स्ट स्लाइड में। आप देख सकते हैं जहां पर हम डिस्कस करने वाले हैं आपकी क्या BPSC 2020 expected cut off. दोस्तों आपको बता दें, आपको कल और परसों में वीडियो इसलिए नहीं मिला, आप लोग कमेंट्स करते हैं क्योंकि पूरा एनालिसिस करने के बाद, आपके कमेंट्स का रिव्यू करने के बाद हम यहाँ पर कट ऑफ प्रोवाइड कराते हैं। तो फ्रेंड्स आपको बता दें, यदि आपने बीपीएससी प्रीलिम्स 2020 में मार्क्स गेन किए हैं कितने, जी हाँ फ्रेंड्स, यदि आप बिलोंग करते हैं आपकी यूआर कैटेगरी से, जी दोस्तों UR, UR and OBC A, OBC B. तो फ्रेंड्स आपको बता दें, यदि आप यूआर से बिलोंग करते हैं और आप बिलोंग करते हैं ओबीसी ए से और ओबीसी बी से, तो फ्रेंड्स मैंने आप सभी के कमेंट्स का रिव्यू किया है और आपके पेपर का लेवल पता है चला है। तो दोस्तों लास्ट ईयर की अपेक्षा आपके पेपर का लेवल था कैसा फ्रेंड्स, आपके पेपर का लेवल था moderate to tough, easy to tough नहीं था, मॉडरेट टू टफ था। ऐसा मेरा फ्रेंड्स से बात करने के बाद अनुभव आया कि आपका जो पेपर है वो मॉडरेट टू टफ रहा है, इजी नहीं। आप फ्रेंड्स कितने मार्क्स आपने गेन किए हैं आपकी कैटेगरी वाइज हम वो देख लेते हैं। तो फ्रेंड्स आपको बता दें, यदि आप यूआर कैटेगरी से बिलोंग करते हैं और आपने बीपीएससी 2020 में मार्क्स गेन किए हैं कितने, जी हाँ दोस्तों, यदि आप मार्क्स लेकर आए हैं 104 से लेकर आपके कहाँ तक आपके मार्क्स यदि हैं 106 मार्क्स के बीच, जी हाँ दोस्तों 104 से लेकर 106 के बीच यदि आप बिलोंग कर रहे हैं यूआर कैटेगरी से और मार्क्स ला रहे हैं तो आपके यहाँ पर पूरे पूरे चांसेस हैं, आप नेक्स्ट लेवल के लिए अभी से तैयारी करना स्टार्ट कर दीजिए। जी हाँ दोस्तों, आप अपने मेंस की तैयारी कर दीजिए क्योंकि इतने मार्क्स इनफ है, पर्याप्त हैं। You are select 100% and you are safe. Okay, तो फ्रेंड्स ये तो हुआ किसका, आपके यूआर कैटेगरी का। Then इसके बाद हम देख लेते हैं आपका क्या ओबीसी एंड ओबीसी बी। तो फ्रेंड्स बात करते हैं ओबीसी ए की। तो दोस्तों आपको बता दें, यदि आप बीपीएससी 2020 में आपके एग्जाम में ओबीसी ए कैटेगरी से मार्क्स गेन कर रहे हैं कितने, जी हाँ दोस्तों, यदि आप मार्क्स ला रहे हैं 102 के बीच से 102 से 104 के बीच। फ्रेंड्स, यदि आपके इतने मार्क्स आ रहे हैं 102 से लेकर 104 के बीच, तो आपका सिलेक्शन भी 101% डन है। You are safe and secure. जी हाँ फ्रेंड्स, आप नेक्स्ट लेवल की तैयारी अभी से करना स्टार्ट कर दीजिए, क्योंकि उसको भी आपके पास ज़्यादा टाइम नहीं है। अभी से लग जाइए आपके मेंस की तैयारी में। इतना है तो बिल्कुल इनफ है, इससे ज़्यादा कट ऑफ देखने को नहीं मिलेगा। ये मैं आपके कमेंट्स का रिव्यू एंड आपके पेपर का लेवल और आपके लास्ट ईयर का कट ऑफ को देखते हुए, हर एक चीज़ को देखते हुए दोस्तों यहाँ पर एनालिसिस करके आपका ये कट ऑफ निकाला है। चलिए फ्रेंड्स, देखते हैं नेक्स्ट क्या आपका ओबीसी बी कैटेगरी। फ्रेंड्स, यदि आप ओबीसी बी से बिलोंग करते हैं और आपने बीपीएससी 2020 में मार्क्स गेन किए हैं कितने, जी हाँ दोस्तों, आपने प्रीलिम्स एग्जाम में आपने मार्क्स गेन किए हैं करीबन 100 से लेकर आपके 102 के बीच। यदि आपके इतने मार्क्स आ रहे हैं तो बिल्कुल आप 101% सिक्योर हैं, सेव हैं, you are save and select next phase. तो फ्रेंड्स, आप अभी से लग जाइए तैयारी में आपके मेंस की, आपका सिलेक्शन भी यहाँ पर 101% होने वाला है। बिल्कुल आपको टेंशन की आवश्यकता नहीं कि सर मेरे इतने में सिलेक्शन होगा कि नहीं होगा, आपका सिलेक्शन 100% हो जाएगा यदि आप ओबीसी बी कैटेगरी से इतने मार्क्स गेन कर रहे हैं तब। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम देख लेते हैं नेक्स्ट कैटेगरी। हाँ तो फ्रेंड्स, आप देख पा रहे होंगे हम आ गए हैं अगली स्लाइड में, जिसमें हम बात कर लेते हैं आपके category SC and category ST। तो फ्रेंड्स, बात करते हैं आपके कैटेगरी एससी की। तो डियर फ्रेंड्स, आपने यदि बीपीएससी 2020 में मार्क्स गेन किए हैं एससी कैटेगरी से कितने, जी हाँ दोस्तों, यदि आप मार्क्स ला रहे हैं करीबन 84 से लेकर आपके 88 के समथिंग, तो दोस्तों आपका सिलेक्शन भी यहाँ पर 101% होने वाला है। जी हाँ फ्रेंड्स, आप सेव हैं, आपको टेंशन की आवश्यकता नहीं। यदि आपका इतने स्कोर आ रहा है तो दोस्तों आपका 101% सिलेक्शन डन है। आप बिल्कुल टेंशन ना लें, आपके मेंस की तैयारी में लग जाएं, झुक जाएं। इतने से ज़्यादा आपको कट ऑफ किसी भी एनी हाउ कंडीशन में देखने को नहीं मिलेगा। आपको इससे कम ही कट ऑफ देखने को मिल जाएगा, बट इससे ज़्यादा कट ऑफ देखने को नहीं मिलेगा। यदि आप इस कैटेगरी में फंस रहे हैं तो बिल्कुल अभी से तैयारी में लग जाएं। तो फ्रेंड्स, ये तो हुआ किसका, आपके एससी कैटेगरी का। अब हम बात करते हैं आपके एसटी कैटेगरी का कट ऑफ। तो दोस्तों आपको बता दें, यदि आप बीपीएससी 2020 में आप एसटी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं और मार्क्स गेन कर रहे हैं कितने, जी हाँ दोस्तों, आप ला रहे हैं करीबन 74 से लेकर आपके कितने आप ला रहे हो 79 के समथिंग।
यदि आपका इतना स्कोर आ रहा है तो आपका सिलेक्शन 101 परसेंट होने वाला है। आपको इससे ज़्यादा मार्क्स देखने को नहीं मिलने वाला, इसलिए आप अभी से अपनी मेंस की तैयारी कीजिए, क्योंकि आप मेंस की तैयारी नहीं करेंगे, कट ऑफ की चिंता करेंगे तो दोस्तों आपका ही लॉस होने वाला है। इसलिए आपसे रिक्वेस्ट है, हम्बल रिक्वेस्ट है कि आप अभी से मेंस की तैयारी करें। आपका एग्ज़ाम 101 परसेंट क्रैक होने वाला है प्रीलिम्स, यदि आपका एस टी कैटेगरी से इतना मार्क्स है तो। तो चलिए फ्रेंड्स, हमने यहाँ पे जाना कि आपके यू आर, आपका ओ बी सी, आपके ओ बी सी में दोनों एंड एस सी और एस टी, इन सभी का कट ऑफ क्या जा सकता है। तो फ्रेंड्स आपकी एक लास्ट कैटेगरी बचती है जो कि है E W S category. Friends को बता दें, यदि आप ई डब्ल्यू एस से बिलोंग करते हैं तो दोस्तों आपको यहाँ पर लेस करने होंगे कितने, आपको you are से कुछ पीछे चलना होगा। फ्रेंड्स you are से आप टू नंबर लेस कर देना, वही आपका कट ऑफ रहने वाला है। ओबीसी से थोड़ा ऊपर और ई डब्ल्यू आपके you are से थोड़ा कम। जी हाँ दोस्तों, आप करीबन हंड्रेड के समथिंग भी मार्क्स ला रहे हैं तो आपका सिलेक्शन यहाँ पर बिल्कुल डन है। आपको भी टेंशन की आवश्यकता नहीं यदि आपका इतने स्कोर आ रहा है तब। ओके फ्रेंड्स, तो आपने यहाँ पर हर एक कैटेगरी का कट ऑफ देख लिया कि आखिरकार आपका बीपीएससी 2020 में कितना जा सकता है कट ऑफ। तो फ्रेंड्स अब आपके कुछ डाउट्स हैं जो कि क्लियर कर लीजिए। डाउट्स आ रहे हैं क्या सर हम लोगों को गलत जो क्वेश्चंस दिए गए हैं क्या उनके आंसर्स मिलेंगे? तो फ्रेंड्स आपको बता दें, आपके जो भी रॉन्ग आंसर्स हैं, गलत प्रश्न हैं, आपको बाकायदा या तो वो डिलीट कर देगा आयोग या फिर आप लोगों को उसके मार्क्स मिलने वाले हैं। आप लोगों ने ऑब्जेक्शन नहीं लगाया तो लगा दीजिए, आपको यहाँ पर टाइम मिला है 25 तक का, है ना। आपके 25 तक आप ऑब्जेक्शन लगा सकते हैं। आपकी आंसर की बहुत जल्दी दे दी है आयोग ने, इस बार ऐसा कभी नहीं होता था, इतने जल्दी आंसर की कमी नहीं आती थी जो कि इस टाइम आ गई है। तो फ्रेंड्स आप लोग को ऐसा लगता है कि हाँ कुछ क्वेश्चंस गलत हैं या फिर आयोग की तरफ से गलत कर दिए गए हैं या फिर आपकी गलत हुए हैं, वो बात अलग है। यदि आयोग की तरफ से रॉन्ग आंसर आ रहे हैं तो आप उन पर हंड्रेड एंड वन परसेंट ऑब्जेक्शन लगाइए, आपको उसके नंबर बाकायदा मिलेंगे। और यदि वो क्वेश्चन हटते हैं तो फ्रेंड्स उनका लाभ सभी कैंडिडेट को मिलेगा, या तो फिर वो आयोग डिलीट कर देगा या फिर उनके नंबर सभी को देगा। तो आपको लॉस किसी भी कंडीशन में नहीं होने वाला। बट ऐसा हो कि हाँ हंड्रेड एंड परसेंट आपका गलत होना चाहिए जिस पर आप ऑब्जेक्शन लगाने वाले हैं। आप बहुत से कैंडिडेट बोल रहे सर डाउट ये आ रहा है कि रिजल्ट कब तक आएगा। तो जैसे कि आप लोग देखते आ रहे हैं फ्रेंड्स लास्ट ईयर से कि आपका रिजल्ट में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। तो फ्रेंड्स आपका भी रिजल्ट जब भी आएगा मैं उस पर आपको एक वीडियो प्रोवाइड करा दूंगा, सूचित कर दूंगा, और जो भी न्यू अपडेट्स आती हैं तो मैं आपको जल्द से जल्द प्रोवाइड कराने की पूरी कोशिश करूंगा।
लेकिन जाने से पहले सभी फैंस से रिक्वेस्ट है कि यदि आपके मार्क्स इतनी इतने में बन रहे हैं जैसा मैंने बताया है, यदि ऐसे मार्क्स आपके आ रहे हैं तो दोस्तों रिक्वेस्ट है अभी से मेंस की तैयारी में लग जाएं। जी हाँ फ्रेंड्स, फालतू में टाइम मत गवाइए, अभी से आप मेंस की तैयारी में लग जाइए, क्योंकि मेंस में बहुत प्रॉब्लम होती है यदि आप यहाँ पर लापरवाही करते हैं। आपका इतना स्कोर है तो आपका सिलेक्शन कोई रोकने वाला नहीं, ये तो हंड्रेड परसेंट बिल्कुल गारंटी। तो ओके डियर फ्रेंड्स, लेते हैं आपसे विदा। Take care, love you all, जय हिंद, जय भारत।